Moti choti challenge part 4। Friends, मैंने part 1, part 2 and part 3 पहले ही अपलोड कर दिया है। अगर आप अभी तक उन वीडियोस को नहीं देखे हैं तो एक बार ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि उन सारे वीडियोस में मैं अलग-अलग remedy शेयर की हूँ जिसके यूज़ से काफ़ी सारे लोगों का hair fall भी कंट्रोल हुआ है और उनका चोटी भी बिल्कुल मोटा सा बनना स्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो आप उन वीडियोज़ को एक बार ज़रूर देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको remedy पसंद आता है तो इन सारे रेमेडीज़ में, अ, में से कोई भी remedy आप यूज़ कर सकते हैं, इससे आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसा हेयर ऑयल का remedy आपसे शेयर करने वाली हूं जिसके यूज़ से आप अपने hair fall को कंट्रोल कर पाएंगे एंड आपका जो hair growth है वो दोगुनी तेज़ी से होने लगेगा, ठीक है। एंड अगर आप गंजेपन के शिकार हैं तो उस पर भी धीरे-धीरे बाल उगना स्टार्ट हो जाएगा। टोटली हम ये कह सकते हैं कि इससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा एंड आपका जो चोटी है वो बिल्कुल मोटा सा बनना स्टार्ट होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको कोई भी बर्तन लेना है मोटा तल वाला, उसका जो तल होता है ना वो मोटा होना चाहिए। अगर आप लोहे का कढ़ाई लेते हैं तो ये सबसे बेस्ट है, क्योंकि अगर आप लोहे का कढ़ाई यूज़ करते हैं तो आपको आयरन का प्रॉपर्टी भी इस हेयर ऑयल में मिल जाएगा, ठीक है। अब आपको इसमें ऐड करना है नारियल का तेल। फ्रेंड्स, आप कोई भी हेयर ऑयल यूज़ कर सकते हैं, सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं या फिर नारियल का तेल भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको जो पसंद आता है वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। क्वांटिटी आपको, आपको जितना ऑयल बनाना है ना उतना ही आप क्वांटिटी इसमें रखिए, ठीक है। अब आपको इसमें डालना है गुड़हल के फूल। फ्रेंड्स, गुड़हल के फूल that means hibiscus flower. Hibiscus flower ही एकमात्र ऐसा फ्लावर है जो गंजे सर पर भी बाल उगाने का क्षमता रखता है। फ्रेंड्स, इसमें एमिनो, एमिनो एसिड मौजूद होते हैं जो केराटिन प्रोड्यूस करने के लिए बहुत ज़्यादा नेसेसरी होते हैं, तो ये हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा है। फ्रेंड्स, आप ना कभी, अ, अच्छा ब्रांड वाला जो hair care प्रोडक्ट्स होते हैं उनका इंग्रेडिएंट्स चेक करना, उसमें आपको गुड़हल के फूल that means hibiscus flower का एक्सट्रैक्ट आपको इंग्रेडिएंट में ज़रूर मिलेगा, क्योंकि ये हमारे हेयर के लिए बहुत मस्त काम करता है। तो आपको गुड़हल के फूल स्किप नहीं करना है। अगर आपको फूल अवेलेबल नहीं है तो आप पत्ते भी यूज़ कर सकते हैं। अ, गुड़हल के फूल में दोगुना मात्रा में इसका गुडनेस मौजूद होता है as compare to, uh, hibiscus leaf, ठीक है। थर्ड इंग्रेडिएंट आपको इसमें मिक्स करना है कलौंजी। कलौंजी that means black seed, इसे कहीं कहीं पर मंगरेल भी कहा जाता है, तो आपको कलौंजी इसमें ऐड करना है। फ्रेंड्स, कलौंजी में निगेलोन एंड थाइमोक्विनोन नाम का, अ, दो ऐसे, अ, केमिकल पाए जाते हैं जो आपके hair fall को भी कंट्रोल करते हैं एंड आपके बालों को वापस से उगाने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो आपको इसे, अ, पाउडर फॉर्म में भी आप इसे ले सकते हैं या फिर ऐसे ही, अ, सीड में भी आप इसे ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आपको इन सारे इंग्रेडिएंट्स को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है एंड नेक्स्ट स्टेप में आपको इसे बिल्कुल लोवेस्ट फ्लेम में पकाना है। फ्रेंड्स, आपको इसे पकाने में कम से कम 25 से 30 मिनट का टाइम लग जाता है। अगर आप इसे जल्दी तैयार कर लेते हैं, मतलब आपका ऑयल अच्छा बनकर रेडी नहीं हुआ है, ठीक है। तो मैं यहाँ इसे पका रही हूँ, अ, लगभग 5 से 10 मिनट हो गए हैं। अब मैं यहाँ क्या करूँगी, मैं यहाँ ऐड करूँगी अदरक। फ्रेंड्स, अदरक में फास्फोरस होते हैं जो स्कैल्प को क्लीन करके ऑक्सीजन के लेवल को बूस्ट करते हैं, जिससे हमारे हेयर बिल्कुल, अ, स्ट्रॉन्ग होंगे एंड हेल्दी होंगे, ठीक है।
तो अब हम इसे लगभग 25 से 30 मिनट तक पका लेते हैं बिल्कुल लोवेस्ट फ्लेम में। तब तक मैं इन सारे इंग्रेडिएंट्स का क्वांटिटी आपको बता देती हूँ। फ्रेंड्स, आप जितना अमाउंट में ऑयल प्रिपेयर करना चाहते हैं उतना आप ऑयल ले लीजिए कढ़ाई में। उसके बाद जितना ज़्यादा हो सके उतना आप करी लीफ इसमें डालिए एंड गुड़हल के फूल भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा ही लेना है, ठीक है। फिर आपको दो चम्मच, सिर्फ दो चम्मच ही आपको कलौंजी इसमें डालना है एंड अदरक आपको जितना आपको यहाँ दिखाया जा रहा है उतना उतना साइज में आपको लेना है एंड उसे कद्दूकस करके इसमें डालना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे लगभग 25 से 30 मिनट तक पका लिया है एंड यहाँ आप नोटिस कर सकते हैं जो हमारा करी लीफ है उसमें अभी भी हरापन नज़र आ रहा है। That means ये क्रंची हो चुका है बट फिर भी इसमें ग्रीनिश मौजूद है। फ्रेंड्स, इसी से हमें पता चल रहा है कि हमारा जो ऑयल है ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी है, ठीक है। तो आपको सेम ऐसा ही पकाना है, फिर आपको गैस ऑफ कर देना है। गैस ऑफ करने के बाद आपको इसे चलाते रहना है। फ्रेंड्स, आपको अगर आप ऐसे ही छोड़ देते हैं ना तो आपका ऑयल बहुत ज़्यादा पक जाएगा। गैस ऑफ करने के बाद भी हमारा कढ़ाई जो है ये गर्म ही रहता है, तो इसी वजह से हमारा ऑयल पकते ही जाता है। तो आपको धीरे धीरे चलाते रहना है, आपको छोड़ना नहीं है जब तक ये ठंडा हो नहीं हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारा जो ऑयल है ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसे छानेंगे। आपको भी सेम ऐसा ही करना है, कोई भी कपड़ा के हेल्प से आपको छानना है, ठीक है। फ्रेंड्स, अगर आप इसे छल छन्नी की हेल्प से छानेंगे तो हो सकता है कि कलौंजी का पाउडर जो हमने ऐड किया था उसका कुछ कन तेल में भी चला आए, तो इसे आपको अप्लाई करने में थोड़ा सा इरिटेशन फील होगा। तो आप कोशिश कीजिए कपड़ा से ही छानने का, ठीक है। इससे आपका जो ऑयल है वो बिल्कुल मार्केट के जैसा बनकर रेडी होगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं जो हमारा ऑयल है वो बिल्कुल ग्रीन कलर में बनकर रेडी हुआ है। अब इसे छानने के बाद जो कपड़ा में आपका बच जाता है उसे आप मिक्सी में ग्राइंड करके hair mask के जैसा आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अभी भी इसमें बहुत सारा ऑयल मौजूद है। तो आप इसका hair mask बना लीजिए एंड इसे अप्लाई करके इसका भी यूज़ कर सकते हैं। बट मैं अभी ऐसा आपको करके नहीं दिखाऊंगी क्योंकि मुझे वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करना है, ठीक है। अब आप इस ऑयल को कोई भी एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लीजिए। अगर आप कांच के बॉटल में इसे ट्रांसफ़र करते हैं तो और बेटर है, बट मेरे पास अभी कांच का बॉटल अवेलेबल नहीं है तो मैं इसे प्लास्टिक के कंटेनर में ही ट्रांसफ़र कर रही हूँ, ठीक है। फ्रेंड्स, जितना प्यारा से ये कलर नज़र आ रहा है ना, उससे भी ज़्यादा ये हमारे बालों के लिए पावरफुल एंड इफेक्टिव है। एंड इस हेयर ऑयल के यूज़ से आप अपने hair fall को टोटली कंट्रोल कर पाएंगे एंड आपका जो hair growth है ना वो काफ़ी तेज़ी से होगा, ठीक है। एंड फ्रेंड्स, अगर आपका हेयर लाइन पीछे जा रहा है, that means आपका फोरहेड बड़ा होते जा रहा है, तो आप इस हेयर ऑयल को ज़रूर यूज़ कीजिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि ये हमारे हेयर के regrowth में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसे अप्लाई कैसे करना है। फ्रेंड्स, आपको इसे नॉर्मली जैसा आप कोई भी ऑयल यूज़ करते हैं ना, वैसे आप इसे बस पाम में लीजिए, अपने हथेली पर लीजिए, फिर थोड़ा सा आपको इसे रब कर लेना है ताकि ये थोड़ा सा हीट हो जाए।
फिर आपको इसे पूरे बाल पर, पूरे स्कैल्प पर बिल्कुल अच्छे से मसाज करना है। कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए आपको मसाज करना है। फ्रेंड्स, आपको बहुत हल्के हाथ से इसका मसाज करना है, ये नहीं कि बहुत ज़ोर ज़ोर से कर दिया उसके बाद हमारा हेयर डैमेज हो रहा है, ऐसा आपको नहीं करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, मैंने ये अमेजिंग remedy आपसे शेयर कर दिया एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आया एंड आपको ये समझ में आ गया कि इस हेयर ऑयल को प्रिपेयर कैसे करना है। फ्रेंड्स, मैं इस वीडियो में आपको बिल्कुल भी नहीं कहूँगी कि अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ये मैं आपको नहीं कहूँगी। बट एक चीज़ आपको ये कहूँगी कि आप इस हेयर ऑयल को अपने घर पर ज़रूर बनाइए एंड थ्री मंथ तक ज़रूर यूज़ कीजिए। उसके बाद जो आपका फीडबैक है वो हमारे चैनल पर वापस आके ज़रूर शेयर कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो हम यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।